तो इस वक्त देख बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है राश ठाकरे ने अपना एयोध्या दोरास तगित कर दिया है राश ठाकरे ने खुट ट्वीट कर इस बारे में जानकरी दिये फिलाल के लिए उनका एयोध्या दोरास तगित हो गया है राश ठाकरे 5 जून को एयोध् लेंगे और मंसे निको को इसके बारे में विस्तार में जानकारी देंगे तो इस समय की सबसे बड़ी कबर मंसे प्रमुग राश ठाकरे का अयोध्या दोरा स्तगित हो चुका है राश ठाकरे पात जून को अयोध्या जाने वाले ते और अयोध्या दोरे के लिए मंसे की निको को बूख किया था 15,000 मंसी के कारे करता राश ठाकरे के साथ आयोध्या जाने वाले थे वहीं हजारों गाड़ी रोड के माध्यम से आयोध्या जाने वाली थी लेकिन इस वक्ती सबसे बड़ी खबर आ रही है राश ठाकरे का आयोध्या दोरा स्तागित हो गया है राश ठाकरे से लगातार माफी की मांग की जा रही थी ब्रीज भुशन शरंद सिंग हो या बाबरी मज्जित के पक्षकार इकपाल अंसारी हो ऐसे कई लोग थे जो राश्ठाकरे से उत्तर भारतियों से सारवजनिक तोर पर माफी मांगने की मांग कर रहे थे उनके अयत्या दोरे का स्ता अब राश्ठाकरे के अयत्या दोरे को सफल बनाने के लिए लेकिन अब राश्ठाकरे ने खुड ट्वीट के माध्यम से जानकारी दिये कि वो अयत्या पे नहीं जा रहे है आपके स्क्रीन पर राश्ठाकरे का ट्वीट चल रहा है उसमें मराटी में लिखा है तूरतास अयत्या दोरे को स्तागित कर दिया है महराष्ठा मंसेनिक अनलो दिया या वर सविस्तार बोलू आ तो मतलब उन्होंने कहा है अपने मंसेनिक और महराष्ठी के लोगों को कि 22 मही को वो इसको लेकर जो जनसभा करने वाले पूने के गनेश कलाकरीडा केंदर में उसमें वो सविस्तार जानकारी देंगे क्यों आयोत्या दोरा स्तागित किया है तो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर राश्ठाकरे का आयोत्या दोरा स्तागित हो गया है भारी विरोध हो रहा था राश्ठाकरे के आयोध्या दौरे को बीजेपी के सांसर ब्रीज बुशन सरंसिंग ने राश्ठाकरे के आयोध्या दौरे के खिलाप मोर्चा खोल रहा था तो अब इस वक्त की सबसे बड़ी यही खबर है कि राश्ठाकरे का आयोध्या दौरा स्त मुंबई बोले तो मेट्रो मुंबई